तुम क्या कर रहे हो? इस मित्टी के नीचे कुछ-कुछ महसूस हो रहा है तो वे जड़े होंगे जो मित्टी से जल और भोजन ले आ रहे होंगे तुम्हें अपने पूरे शरीर के बारे में समपूर्ण जानकारी होनी चाहिए क्यूंकि सभी भाग विभिन्न कार्य करने के लिए महस्त्व पूर्ण है पौधो के भाग उसके लिए विभिन्न कार्य करते है जड़े जड़े मित्टी से जल तथा खनीच सोकने के लिए पीने की नली का कार्य करते है जड़े पोधों को मिट्टी से जकर कर रखने में मदद करते हैं जिससे वह गिर ना पड़े संसार में अनेक प्रकार की जड़े देखने को मिलती है जिन में अधिक तर तीन प्रकार की होते हैं ये निमनलिखित हैं टाप रूट टाप रूट बड़े और मांसल दिखने वाले भोजन की खोज करते हुए धर्ती में गहरे उतरने वाले भोजन संग्रह करते हैं ये विशेश कर बहुवर्शी पौधों के लिए प्रसुपी के समय आवश्यक होती है पाइब्रिस रूट ये जड़े मिट्टी की सतह पर या पास ही स्तित होते हैं ये धर्ती में प्रेसिपिटेट होकर धर्ती में गहरे उतरने से पहले इसे इकठा करते हैं एडवेंटीशिस रूट्स ये जड़े पौधे को उपर चड़ने में मदद करते हैं उधारन आईवीज जड़े भविश्य में पौधों की उप्योग के लिए अतरिक्त भोजन को भी संग्रह कर रखते हैं डंठल डंठल अनेक काम करते हैं वे पौधे को सहारा देते हैं वे पौधे के प्लंबिक सिस्टम जैसा काम करते हैं जड़ों से जल तथा पोशन ले जाने तथा ग्लूकोस के रूप में भोजन पत्तों से अन्य भागों को पहुचाते हैं डंठल कभी नरम होते हैं जो आसानी से टेढ़े होने वाले होते हैं उधारन डेजी अत्वा ओक पेड के समान काश्टिय भी हो सकते हैं जिन पोधों के डंठल पोधों को जल पहुचाने का कार्य करते हैं उन्हें वैसकुलार पोधे कहते हैं नसे इस प्रक्रिय में मदद करते हैं ऐसे नसों को वैसकुलार बंडल्स कहते हैं अन्य पौधे जो काम के लिए आसपास की आद्रता पर निर्भर रहते हैं उन्हें नौन वास्कुलार पौधे कहते हैं डंठल के क्रॉस सेक्षिन देखने पर हम उसके भिन भागों को स्पष्च देख सकते हैं वे है एपिडर्मिस डंठल की बाहरी परत प्लोईम वेसल्स रस ले चलने वाली मली कैन्बियम डंठल के नए भाग कार्क डंठल को सुरक्षा देने वाले आवरण पित डंठल के केंद्रिय भाग जाइलम वेसल्स जो डंठल का काश्टी या भाग है पत्ते पोधों का अधिकतर भोजन उनके पत्तों से बनता है पत्ते सूरज की रोशनी ग्रहन करने जैसे पने हुए होते हैं जो उससे पोटो सिंतेसिस नामक प्रक्रिय द्वारा भोजन बनाते हैं पूल पूल सरवाधिक पोधों के प्रजनन अंग होते हैं पूलों में पराग, ओव्यूल नामक छोटे अंडे स्टेमिन, आंथर, स्टिग्मा, पिस्टिल, पंखूडी तथा सेपल होते हैं पूलों के पराग सिंचन, ओव्यूल के फर्टिलाइजेशन के बाद, ओव्यूल फल में बढ़ने लगता है इसके बारे में आगे ग्रहन चर्चा करेंगे फल बीजों के लिए आवरन देता है फल सेप जैसे मानसल हो सकते हैं या फलियों से कड़े भी हो सकते हैं बीज बीज में नए पौधे होते हैं फलों में बीज बनते हैं झाही मैं झाही और बीज ओघँ झाल झाल